परिचय, छात्रो, हम सभी सरल रेखाओं के बारे में जानते हैं, क्या कोई बता सकता है कि इन्हें किसने शामिल किया? ठीक है, मैं बताता हूँ, रेखा या सरल रेखा के विजार को प्राचीन गणितग्यों द्वारा अपनाया गया, यूकलिट उन्हीं में से एक थे. अध्यापक जी, उन्हें सरल रेखा को अपनाने की आविशक्ता क्यों पड़ी? बच्चो, नगर्णे चोड़ाई और गहराई वाली सीधी वस्तूओं को प्रदाशित करने के लिए उन्होंने सरल रेखा को अपनाया. यूकलिट ने एक रेखा को लंबाई कम चोड़ाई के रूप में परिभाशित किया, और आधार भूत गुण धर्मून के रूप में ऐसे कई सिध्धांद प्रस्तुत किये, जो सिध्धे नहीं हो पाए, जिनसे उन्होंने जयामिती की रचना की. क्या आपको पता है कि हम उस जयामिती को क्या कहते हैं? यूकलिट जयामिती बच्चो, नगर्णे चोड़ाई और गहराई वाली सीधी वस्तूओं को प्रदशित करने के लिए उन्होंने सरल रेखा को अपनाया. यूकलिट ने एक रेखा को लंबाई कम चोड़ाई के रूप में परिभाशित किया और आधार भूत गुण धर्मून के रूप में ऐसे कई सिध्धांद प्रस्तुत किये जो सिध्धे नहीं हो पाए, जिनसे उन्होंने जयामिती की रचना की. क्या आपको पता है कि हम उस जयामिती को क्या कहते हैं? शाबाश! हाँ, तुम सही हो. यूकलिट जयामिती. लेकिन आधुनिक गणित में रेखा की अवधारणा का उस तरीके से गहराई से सम्बंध है, जिसके अनुसार जयामिती की व्याख्या की जाती है. उधारण के लिए, वैशलेशिक जयामिती में तल में एक रेखा को प्राया उन बिंदूओं के समों के रूप में परिभाशित किया जाता है, जिसके निर्देशांक दिये गए रेखिक समी करण को संतुष्ट करते हैं, लेकिन आपतन जयामिती में एक रेखा स्वतंत्र व अबस्तू हो सकती है, जो उन बिंदूओं के समों से अलग होती है, जो इस परिस्थित होते हैं, आईए सरल रेखाओं के बारे में और जानें उध्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे ढाल अंता खंड रूप की व्याख्या करना अंता खंड रूप की व्याख्या करना लंब रूप को जानना एक रेखा के व्यापक समेकरण को लिखना एक बिंदू से रेखा की दूरी ग्याद करना दो समानतर रेखाओं की बीच की दूरी ग्याद करना धाल अन्ता खंड रूप किसी रेखा के समीकरण को प्रदशित करने के लिए शायद धाल अन्ता खंड रूप का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है धाल अन्ता खंड रूप के प्रयोग में समर्थ होने के लिए आपको निम्न करने की जरूरत है एक रेखा की थाल गयाद करना और रेखा का Y अनताखंड गयाद करना समानिता थाल अनताखंड रूप में निम्नसूत्र को माना जाता है Y बराबर MX जमा B, जहां M रेखा की थाल है और B Y अनताखंड है धाल अंता खंड रूप का उधारण उसे रेखा का समीकरण ग्याद करें जो Y अक्ष को मूल बिंदू से उपर दो इकाई की दूरी पर काटती है और X अक्ष की धन दिशा के साथ 30 डिगरी का कोण बनाती है हल ग्याद है कि यदि हम M ठाल वाली कोई रेखा Y अंता खंड बनाती C है तो रेखा के समीकरण को Y बराबर MX जमां C के रूप में व्यक्त किया जाता है यहाँ C बराबर दो और M बराबर टैन तीस डिगरी जो की एक बटे वर्गमोल तीन के बराबर है इस प्रकार दी गई रेखा का अभीश्ट समीकरण है Y बराबर X बटे वर्गमोल तीन जमां दो इसे हल किया जा सकता है X घटा वर्गमोल तीन वाई जमां दो वर्गमोल तीन बराबर शूने अंताखंड रूप रेखा का अंताखंड रूप दोनों अक्षों के अंताखंडों पर आधारित रेखाखंड का समीकरण होता है X अक्ष और Y अक्ष पर क्रमशा A और B अंताखंड बनाने वाली रेखा का समीकरण है X बटे A जमां Y बटे B बराबर एक A X अंताखंड है B Y अंताखंड है A और B अशूनने होने चाहिए लंब रूप किसी रेखा के समीकरण को निर्धारित करने की विधिया, समानिता, रेखा पर एक बिंदू या बिंदूओं के बारे में किसी जानकारी पर निर्भर करती है लंब रूप एक ऐसी विधि है जिसमें रेखा के किसी भी बिंदू के बारे में पहले से जानकारी की जरूरत नहीं होती है रेखा के बारे में इसकी मूल बिंदू से दूरी तथा लंब और X अक्ष के बीच का कोण ग्यात होता है जहां कोण को X अक्ष की धन दिशा से वामा वर्त मापा जाता है एक सरल रेखा के समिकरण का लंब रूप है X कौस अलफा जमा वाई साइन अलफा घटा पी बराबर शुन्ने जहां अलफा एक्स अक्ष से रेखा पर मूल बिंदू से लंब के बीच का कोण है तथा पी लंब की लंबाई है लंब रूप का उधारण उस रेखा का समिकरण क्यात करें जो मूल बिंदू से पांच इकाई की लंब वत दूरी पर है और लंब द्वारा धन एक्स अक्ष के साथ निर्मित कोण 30 डिगरी है आईए इसे हल करते हैं यदि पी मूल बिंदू से रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई है तथा ओमेगा लंब द्वारा एक्स अक्ष की धन दिशा के साथ निर्मित कोण है तो रेखा के समीकरण को इस प्रकार व्यक्त करते हैं एक्स कॉस ओमेगा जमा वाई साइन ओमेगा बराबर पी यहां पी बराबर पांच एकाई और ओमेगा बराबर तीस डिगरी इस प्रकार दी गही रेखा का अभीश्ट समीकरण है एक्स कॉस तीस डिगरी जमा वाई साइ इसे हल किया जा सकता है, x वर्ग मूल 3 जमा y बराबर 10. रेखा का व्यापक समिकरण, ax जमा by जमा c बराबर 0 रूप की कोई समिकरण, जहां a और b एक साथ 0 नहीं है. व्यापक रेखिक समिकरण या रेखा का व्यापक समिकरण कहलाता है, व्यापक समिकरण के विवित रूप, ढाल अन्ता खंड रूप, यदि b 0 के पराबर नहीं है, तो ax जमा by जमा c बराबर 0 को इस प्रकार लिखा जा सकता है, y बराबर घटा a, x बटे b, घटा c, बटे b, या y बराबर mx जमा small c, जहां m बराबर घटा a, बटे b, small c बराबर घटे c, बटे b, y अन्ता खंड है, यदि b बराबर 0, तो x बराबर, घटा c, बटे a बराबर x अन्ता खंड है, जो की एक उर्दवा धर रेखा है, जिसकी ढाल आपरिभाशित है, अन्ता खंड रूप, यदि c 0 के बराबर नहीं है, तो ax जमा by जमा c बराबर 0 को इस प्रकार लिखा जा सकता है, या x बटे a जमा y बटे b बराबर 1, जहाँ a बराबर घटा c बटे a बराबर x अन्ता खंड, b बराबर घटा c बटे b बराबर y अन्ता खंड, यदि c बराबर 0, तो ax जमा by जमा c बराबर 0 को इस प्रकार लिखा जाए, जा सकता है, ax जमा by बराबर 0, जो मूल बिंदु से जाने वाली एक रेखा है, और इसलिए अक्षों पर 0 अन्ता खंड है, लंब रूप, माले x कौस अमेगा जमा y साइन अमेगा बराबर p, समीकरण ax जमा by जमा c बराबर 0 या ax जमा by बराबर घटा c के द्वारा प्रदशित रेखा का लंब रूप है, इस प्रकार दोनों समीकरणे समान हैं, और इसलिए ए बटे कौस अमेगा बराबर b बटे साइन अमेगा बराबर gटा c बटे p, इससे हमें प्राप्त होता है कॉस ओमेगा बराबर घटा AP बटे C और साइन ओमेगा बराबर घटा BP बटे C और अब साइन वर्ग ओमेगा जमा कॉस वर्ग ओमेगा बराबर घटा AP बटे C पूरे का वर्ग जमा घटा BP बटे C पूरे का वर्ग बराबर एक या पी वर्ग बराबर सी वर्ग बटे ए वर्ग जमा बी वर्ग या पी बराबर जमा घटा सी बटे ए वर्ग जमा बी वर्ग का वर्गमूल इसलिए कौस ओमेगा बराबर जमा घटा ए बटे ए वर्ग जमा बी वर्ग का वर्गमूल और साइन ओमेगा बराबर जमा घटा B बटे A वर्ग जमा बी वर्ग का वर्गमूल इस प्रकार समीकरण AX जमा BY जमा C बराबर 0 का लंब रूप है X कौस ओमेगा जमा Y साइन ओमेगा बराबर P जहां कौस ओमेगा बराबर जमा घटा A बटे A वर्ग जमा B वर्ग का वर्गमूल साइन ओमेगा बराबर जमा घटा B बटे A वर्ग जमा B वर्ग का वर्गमूल तथा P बराबर जमा घटा C बटे A वर्ग जमा B वर्ग का वर्गमूल रेखा के व्यापक समीकरण का उधारण 3x घटा 4y जमा 5 बराबर 0 को सभी रूपों में व्यक्त करें हल ढाल अंता खंड रूप y बराबर 3 बटे 4x जमा 5 बटे 4 जहां m बराबर ठाल बराबर 3 बटे 4 c बराबर 5 बटे 4 अर्थात y अंता खंड रूप 3x घटा 4y बराबर घटा 5 3x बटे घटा 5 जमा 4y बटे 5 बराबर 1 x बटे घटा 5 बटे 3 जमा y बटे 5 बटे 4 बराबर 1 अंता खंड रूप x अंता खंड बराबर घटा 5 बटे 3 y अंता खंड बराबर 5 बटे 4 लंब रूप 3x घटा 4y बराबर घटा 5 गटा 3X जमा 4Y बराबर 5 पांच से भाग करने पर गटा 3X बटे 5 जमा 4Y बटे 5 बराबर 5 बटे 5 बराबर 1 X कौस अलफा जमा Y साइन अलफा बराबर P P 0 से अधिक है जहां कौस अलफा बराबर गटा 3 बटे 5 साइन अलफा बराबर 4 बटे 5 P बराबर 1 रेखा 3X गटा 4Y जमा 2 बराबर 0 के समांतर और बिंदू गटा 2 तीन से जाने वाली रेखा का समी करण ग्याद करें हल दी गई रेखा का समी करण है ग्याद है कि समांतर रेखाओं की ढालें समान होती है इसलिए दूसरी रेखा की ढाल है M बराबर 3 बटे 4 अब उस रेखा का समी करण जिसकी ढाल 3 बटे 4 है और जो बिंदू गटा 2 तीन से गुजरती है तीन एक्स गटा 4 वाई जमा 18 बराबर शुन्ने एक बिंदू की रेखा से दूरी बिंदू से रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई होती है एक रेखा AX जमा BY जमा C बराबर शुन्ने की बिंदू X1 Y1 से लंबवत दूरी डी को इस प्रकार व्यक्त करते हैं D बराबर AX1 जमा BY 1 जमा C का मापांक बटे A वर्ग जमा B वर्ग का वर्गमोल उधारण बिंदू 3 गटा 5 की रेखा 3X गटा 4Y गटा 26 बराबर शुन्न से दूरी ग्याद करें हल दी गई रेखा है 3X गटा 4Y गटा 26 बराबर शुन्ने इसे एक नाम दें एक की तुलना रेखा के व्यापक समिकरण AX जमा BY जमा C बराबर शुन्न से करने पर हमें प्राप्त होता है A बराबर 3, B बराबर गटा 4 और C बराबर गटा 26 दिया गया बिंदू है X1, Y1 बराबर 3 गटा 5 दिया गया बिंदू की दी गई रेखा से दूरी D तीन बटे 5 है दो समानतर रेखाओं के बीच की दूरी दो समानतर रेखाओं Y पराबर MX जमा C1 और Y पराबर MX जमा C2 के बीच की दूरी को इस प्रकार व्यक्त करते हैं D पराबर C1 घटा C2 का मापांक बटे 1 जमा M वर्ग का वर्गमोल यदि रेखाएं व्यापक रूप में हो अर्थात AX जमा BY जमा C1 पराबर शुन्ने और AX जमा BY जमा C2 पराबर शुन्ने तो उनके बीच की दूरी है D पराबर C1 घटा C2 का मापांक बटे A वर्ग जमा B वर्ग का वर्गमोल उधारण समांतर रेखाओं 3X घटा 4Y जमा 7 बराबर शुन्ने और 3X घटा 4Y जमा 5 बराबर शुन्ने के बीच की दूरी ग्यात करें हल यहां A बराबर 3, B बराबर घटा 4, C1 बराबर 7 और C2 बराबर 5 इसलिए अभीच्ट दूरी है D बराबर 7 घटा 5 का मापांक बटे 3 वर्ग जमा घटा 4 वर्ग का वर्गमोल बराबर 2 बटे 5 क्या आप जानते हैं? दो रेखाओं का प्रतिछेद बिंदू मालें दो रेखाओं के समिकरण है A1X जमा B1Y जमा C1 बराबर शुन्ने इसे एक नाम दें और A2X जमा B2Y जमा C2 बराबर शुन्ने इसे दो नाम दें मालें कि ये दोनों रेखाओं एक बिंदू PX1 Y1 पर प्रतिछेद करती हैं तब X1 Y1 दी गई समिकरणों में से प्रतिछेद को संतुष्ट करता है इसलिए A1X1 जमा B1Y1 जमा C1 बराबर शुन्ने और A2X1 B2Y1 जमा C2 बराबर शुन्ने वज्रक गुणन द्वारा इन दोनों को हल करने पर हमें प्राप्त होता है यहां एक और दो के प्रतिछेद बिंदू के निर्देशांख है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोराएं M धाल वाली रेखा पर बिंदू X, Y और Y अन्ताखंड C रेखा पर स्तित होते हैं यदि और केवल यदि Y बराबर MX जमा C हो यदि M धाल वाली एक रेखा X अन्ताखंड D बनाती है तो रेखा का समिकरण Y बराबर M गुणा X घटा D होता है X और Y अक्ष पर क्रमशा A और B अन्ताखंड बनाने वाली एक रेखा का समिकरण X बटे A जमा Y बटे B बराबर एक होता है मूल बिंदू से लंब दूरी P तथा लंब और धन X अक्ष के बीच ओमेगा कौन वाली रेखा के समिकरण को X कौस ओमेगा जमा Y साइन ओमेगा बराबर P द्वारा व्यक्त किया जाता है A X जमा BY जमा C बराबर 0 ने रूप का कोई समिकरण जिसमें A और B एक साइथ 0 ने ना हो व्यापक रेखिक समिकरण या एक रेखा का व्यापक समिकरण कहलाता है एक रेखा A X जमा BY जमा C बराबर 0 की एक बिंदू X1 Y1 से लंबवत दूरी को इस प्रकार व्यक्त करते हैं सबानतर रेखाओं A X जमा BY जमा C1 बराबर 0 ने और A X जमा BY जमा C2 बराबर 0 के बीच की दूरी को इस प्रकार निरूपित करते हैं